आज के वीडियो में आपको मैं बता रही हूँ कि Pregnancy के समय में मक्का या भुट्टा खाना चाहिए या नहीं, क्या ये आपकी Pregnancy के लिए सेफ होता है या नहीं होता है, सारी चीज़ें जो है वो मैं डिटेल से बात करूंगी। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। आप इस वीडियो को देख रहे हैं Pregnancy Care India पर। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरीके की बहुत सारे वीडियोस रेगुलर बेसिस पे लाती रहती हूँ। तो make sure to subscribe this channel. Now let's get started with this video. तो जो भुट्टा होता है, जो मक्का होता है, जो कॉर्न होता है, वो बहुत सारे न्यूट्रिएंट से एकदम भरा हुआ होता है। फॉर एग्जाम्पल इसमें आयरन काफ़ी होता है, फॉलेट बहुत ज़्यादा होता है, मतलब फॉलिक एसिड जिसकी मेडिसिन आपके डॉक्टर ने आपको शुरुआती समय से दिया था। उसके अलावा इसमें magnesium, phosphorus, vitamin C, fibre, ऐसे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि आपकी Pregnancy में बहुत हेल्पफुल होते हैं, आपके बच्चे के ग्रोथ के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। लेकिन जिन महिलाओं को कॉर्न से एलर्जी है या फिर पहले एलर्जी नहीं था लेकिन Pregnancy में जब उन्होंने कॉर्न खाया उसके बाद में अगर उनको थोड़ा भी कुछ तकलीफ हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ, तो उनको कॉर्न खाना स्टॉप कर देना चाहिए और अपने एक बार डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। चलिए बात करते हैं कि Pregnancy में ओवरऑल भुट्टा खाना अच्छा होता है या नहीं। तो देखिए, मैंने जैसे बताया बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि आपकी Pregnancy में आपको कंज्यूम करना ही चाहिए। और अगर वो न्यूट्रिएंट्स आपको सप्लीमेंट की जगह किसी ऑर्गेनिक अच्छे रियल फूड से आता है तो that is much better than having the supplements. So इसलिए भुट्टा जो है वो Pregnancy के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा एंड फायदेमंद होता है। अभी भुट्टा खाने के फायदे क्या-क्या होते हैं, चलिए बात कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बोला इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है, इस वजह से ये आपको कॉन्स्टिपेशन में राहत देता है। Pregnancy में कॉन्स्टिपेशन होना एक बहुत ही आम समस्या है और ये लेडीज़ को काफ़ी ज़्यादा डिस्कम्फर्ट करता है, काफ़ी प्रॉब्लम करता है, उनके पेट में क्रैम्प्स आते हैं या दर्द होता है कॉन्स्टिपेशन के कारण। इसीलिए फाइबर काफ़ी ज़्यादा होने के कारण ये आपको कॉन्स्टिपेशन में भी राहत देता है। जो लेडीज़ कॉर्न अच्छे से कंज्यूम करती हैं उनके बच्चों को जन्म दोष होने का खतरा जो है वो बहुत कम हो जाता है, क्योंकि इसमें एक तत्व होता है फॉलेट, जिसको फॉलिक एसिड कहते हैं। और ये जब न्यूट्रिएंट्स आप अच्छे से कंज्यूम करते हैं अपनी Pregnancy के समय में तो बच्चे को जन्म दोष होने का खतरा कम हो जाता है। इसीलिए डॉक्टर्स आपको पहले ही महीने से ये सप्लीमेंट खाने को बोलते हैं, क्योंकि कई बार हम लोग अपने डाइट पर उतना ध्यान नहीं रख पाते और इस न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से काफ़ी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है आगे चल के। अगर आप कॉर्न को इंक्लूड करेंगे तो आपको फॉलेट अच्छी क्वांटिटी में मिलता रहेगा और आपके बच्चे का नर्वस सिस्टम अच्छे से डेवलप होगा, स्पाइन अच्छे से डेवलप होगा, जिसके कारण जन्म दोष होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। विटामिन ए इसमें बहुत ज़्यादा होता है, भर भर के होता है, तो विटामिन ए होने की वजह से ये माँ और बच्चे दोनों के ही आंखों और फेफड़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, डेवलपमेंट अच्छा होता है और आंखों की रोशनी भी अच्छी बरकरार रहती है। Pregnancy के समय में ये भी देखा जाता है आंखों में थोड़ा सा उनके इचिंग होने लगता है या फिर थोड़ा सा उतना क्लियर नहीं दिखाई देता है, रोशनी थोड़ी कम होने लगती है, तो वो सारी समस्याओं से भी बचाता है कॉर्न अगर आप इसको सही मात्रा में कंज्यूम करते हैं। इसमें आयरन भी खूब होता है, बहुत सारी लेडीज़ का कम हो जाता है आयरन, स्पेशली पाँच से छः महीने के बाद में। उस टाइम पे आप इस भुट्टे को ज़रूर अपनी डाइट में इंक्लूड करें और अपने आयरन लेवल को मेंटेन करें, जिससे कि आपको एनीमिया नहीं हो और आप, आपकी डिलीवरी में किसी भी तरीके की कॉम्प्लिकेशंस ना हो। और साथ ही साथ ये आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करने में काफ़ी मदद करता है। और इसके अलावा कॉर्न कंज्यूम करने के बाद में आपका ब्लड फ्लो भी जो है वो बहुत अच्छा रहता है, अच्छे से you know body में ब्लड सर्कुलेशन बना रहता है, जिसके कारण आपको बॉडी पेन, सूजन और इस तरीके की जो समस्याएं होती हैं उससे काफ़ी ज़्यादा राहत मिल जाती है। इसमें इसमें मैग्नीशियम, फास्फोरस होने के कारण आपकी हड्डियों को भी एक मजबूती मिलती है, साथ ही साथ बच्चे की भी हड्डियों को विकास होने में, डेवलपमेंट होने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। साथ ही साथ ये स्किन और बालों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन चीज़ होती है। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिसके कारण आपकी स्किन में और बालों में एक अलग ही चमक दिखाई देती है। अब आपको खाना कैसे है, आप इस भुट्टे को भूनकर खा सकते हैं, उबाल कर चाट बना सकते हैं, किसी सैंडविच में डाल सकते हैं, किसी सूप में डाल सकते हैं या किसी सब्जी में भी डाल के खाया जा सकता है। भुट्टे को अलग-अलग तरीके से खाएंगे तो उससे आप बोर नहीं होंगे और आपको सारे न्यूट्रिएंट्स जो है वो मिलते रहेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक और बाकी की प्रेग्नेंट लेडीज़ के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे उन्हें भी पता चले कि भुट्टे के कितने फ़ायदे हैं और वो भी अपनी डाइट में इसे इंक्लूड करना शुरू कर दें। चलिए मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye and take care.